जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में <clears throat> देखने वाले हम रीजनिंग के क्वेश्चन, जो कि ये रीजनिंग का टॉपिक है दोस्तों, जो लगातार हम कवर कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है एक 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 पॉइंट एक छेद एक डिवाइडेड बाय एट, आठ, एक छेद सत्ताईस, एक छेद चौंसठ और क्वेश्चन मार्क और एक छेद दो सौ सोलह। ठीक है दोस्तों, ये आज के वीडियो में फर्स्ट ऑप्शन है, क्वेश्चन के फर्स्ट ऑप्शन है जीरो पॉइंट जीरो पच्चीस, बी ऑप्शन है एक डिवाइडेड बाय आठ और सी सी ऑप्शन है एक divided by one divided by एक सौ अट्ठाईस, डी ऑप्शन है एक एक डिवाइडेड बाय एक सौ पच्चीस। ठीक है दोस्तों, अब इस क्वेश्चन में क्या है कि हम गौर से अगर देखेंगे तो आठ किसी संख्या का घन है, सत्ताईस भी किसी संख्या का घन है, चौंसठ भी जो है किसी संख्या का घन है और दो सौ सोलह भी घन है। मतलब ये पूरी संख्या जो है घन संख्या जो नीचे डिवाइडेड जो है ये छः से नीचे की जो संख्या है सब किसी ना किसी संख्या का घन है। ठीक है, अब एक के नीचे कोई नहीं है मतलब हम एक ले सकते हैं, एक के नीचे कुछ नहीं मतलब एक ले सकते हैं, एक भी किसी संख्या का घन है, एक का घन है। अब देखा जाए तो देखा तो एक और एक किसी संख्या का घन नहीं मतलब एक ही, एक का घन एक ही होता है। ठीक है दोस्तों, और अभी देखा जाए तो एक आठ किस संख्या का घन है, दो का घन आठ होता है, और सत्ताईस किसका घन है तो तीन का घन होता है। ठीक है, अभी ये चौंसठ किसका घन है तो चार का घन चौंसठ होता है। ठीक है, मतलब देखा जाए तो एक का घन, दो का घन, तीन का घन, चार का घन, देखा एक का घन, दो का घन, तीन का घन, चार का घन। अब सीरियल वाइज देखा तो पाँच का घन आएगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन में पाँच का घन क्या होगा दोस्तों, पाँच का घन होगा एक सौ पच्चीस। घन मतलब क्या होता है, पाँच को तीन बार गुना करना। ठीक है, जैसे पाँच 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 पच्चीस, पच्चीस और गुना पाँच कितना होगा एक सौ पच्चीस। ठीक है, मतलब पाँच का घन एक सौ पच्चीस और दो सौ सोलह किसका घन है, छः का घन। ठीक है दोस्तों, मतलब पाँच का घन दो सौ एक सौ पच्चीस है, मतलब हमारा क्वेश्चन मार्क पाँच का घन एक सौ पच्चीस मतलब वन एक एक डिवाइडेड बाय एक सौ पच्चीस कहाँ आएगा दोस्तों, हमारा डी ऑप्शन आएगा। ठीक है दोस्तों, देखते दोस्तों अगला सवाल। अगला सवाल एक सौ सत्ताईस, तिरसठ, इकतीस, पंद्रह, सात और क्वेश्चन मार्क, जिसके ऑप्शन है ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार और डी ऑप्शन है पाँच। अब इस संग, इस क्वेश्चन में क्या है दोस्तों कि दोनों के फ़र्क हम देखे जाएंगे। दो, दोनों के फ़र्क मतलब क्या है कि अगर एक सौ सत्ताईस और एक सौ तिरसठ में कितने का फ़र्क है दोस्तों, जो है कि चौंसठ का फ़र्क है। कितने का फ़र्क है, चौंसठ का। देखो एक सौ सत्ताईस में से हम चौंसठ माइनस करते हैं, एक सौ सत्ताईस में से चौंसठ माइनस करते हैं, सात में से चार गए तीन, बारह में छः गए छः, मतलब क्या होगा तिरसठ आ गया। मतलब एक सौ सत्ताईस में और एक सौ तिरसठ में चौंसठ का फ़र्क है, माइनस घटा घट रहा है इसलिए माइनस चौंसठ कर दिया, ठीक है। अगर देखो तिरसठ और इकतीस में कितने का फ़र्क है, जो है कि बत्तीस का फ़र्क है तो घट रहा है इसलिए माइनस कर दिया, ठीक है। और इकतीस और पंद्रह में कितने का फ़र्क है, तो सोलह का फ़र्क है, सोलह है, घट रहा है इसलिए माइनस कर दिया, बढ़ रहा होता तो प्लस कर देते, ठीक है। अगर देखा चौंसठ माइनस चौंसठ कर दिया, एक बार माइनस चौंसठ हो गया, दूसरी में माइनस बत्तीस हो गया, तीसरी में क्या हो गया माइनस सोलह हो गया, मतलब क्या होगा दोगुना से कम आधा आधा हो रहा है, जो फर्क डिस्टेंस है दोनों संख्याओं के बीच का, वो जो आधा आधा करके घटाया जा रहा है। जैसे चौंसठ का आधा बत्तीस, बत्तीस का आधा सोलह, सोलह के आधा कितना होगा आठ, लेकिन घट रहा है इसलिए माइनस कर दिया, ठीक है। पंद्रह में से आठ गया सात, अभी माइनस, अभी चार में से आधा कितना हो गया चार, आठ में से माइनस आधा कितना हो गया चार, लेकिन घट रहा है इसलिए माइनस कर, सात में चार गया कितना बचा है तीन बचा दोस्तों, सात में से चार गया कितना बचा दोस्तों तीन, तीन का है दोस्तों हमारा ऑप्शन बी है। अभी देखेंगे जैसे फर्स्ट संख्या, फर्स्ट संख्या में हम माइनस सिक्सटी फोर किया, मतलब चौंसठ किया, फर्स्ट संख्या में चौंसठ घटाया तो तिरसठ आया, तिरसठ में बत्तीस घटाया तो इकतीस आया, इकतीस में सोलह घटाया तो पंद्रह आया, पंद्रह में आठ घटाया तो सात आया, सात में चार घटाया तो तीन आया। देखा जाए तो चौंसठ, चौंसठ, बत्तीस, सोलह, आठ, चार, मतलब ये जितना भी फर्क हमने किया है दोनों संख्याओं के बीच का जो डिस्टेंस निकाला है उस, उस डिस्टेंस जो है आधा आधा, मतलब सीधा आधा आधा करके घटाते जा रहे हैं, ठीक है। इससे ये तीन आंसर निकल के आता है जो कि बी ऑप्शन है दोस्तों, ठीक है। देखते हैं दोस्तों अगला सवाल। अगला सवाल है दो बाईस एक सौ अठानवे तेरह सौ छियासी और क्वेश्चन मार्क, जिसके फर्स्ट ऑप्शन है सत्ताईस सौ सत्तर, सेकंड ऑप्शन है उनतालीस सौ नब्बे, सी ऑप्शन है उनहत्तर से तीस और डी ऑप्शन है सत्तानवे सौ दो। अभी इस क्वेश्चन में क्या किया है दोस्तों, देखा जाए तो एक को कितने से गुना करने के बाद बाईस आता है, ग्यारह से गुना करने के बाद बाईस आता है, ठीक है दोस्तों। अब ग्यारह को कितने से गुना करने के बाद एक सौ अठानवे आता है, तो देखा जाए तो ग्यारह से सीधा करेंगे तो नौ से गुना करने के बाद, ठीक है। अभी देखा जाए नौ से गुना करने के बाद एक सौ अठानवे आता है, और एक सौ अठानवे को कितने से गुना करने के बाद तेरह सौ छियासी आएगा, तो सात से गुना करेंगे, देखेंगे दोस्तों सात से, देखिए ठीक है, सात से गुना करने के बाद, ठीक है, सात आठ ही छः पाँच पाँच आया दोस्तों, नौ सात तिरसठ, तेरह सौ पाँच अड़सठ, ठीक है, छः सात एक सात, सात छः तेरह, ठीक है दोस्तों, मतलब एक सौ अठानवे सात से गुना करने के तेरह सौ छियासी आया। अब देखते हैं दोस्तों ग्यारह नौ सात, एक बार ग्यारह से गुना किया, एक बार नौ से गुना किया, एक बार सात से गुना किया, ठीक है, मतलब ये हो गया नौ से गुना किया, ग्यारह से, नौ से, सात से, और अभी कितने से आएगा पाँच से, ठीक है। ये हो गया विषम संख्या, लगातार विषम संख्या है जो रिटर्न में आ रही है। देखा एक बार ग्यारह आया, एक बार नौ आया, ठीक है, एक बार सात आया, एक बार पाँच आया, ठीक है दोस्तों। अगर तेरह सौ छियासी को हम पाँच से गुना करते हैं, तेरह सौ छियासी को हम पाँच से गुना करते हैं तो कितना आएगा, तो पाँच से तीस, आठ पाँच चालीस और एक चालीस और तीन तिरालीस, तिरालीस आगे चार, पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, एक आया, पाँच एक पाँच और और एक छः, मतलब उनहत्तर सौ तीस, जो कि ऑप्शन सी है दोस्तों। ठीक है, ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आ, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, दोस्तों का शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे अगले ऐसे किसी वीडियो में वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, बाय बाय।